हाय दोस्तों, royal Enfield super Meteor 650 के लॉन्च के बाद में एक क्वेश्चन जो है कमेंट में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा था कि इसको लोग जो है कंपेयर कर रहे हैं meteor 350 से। अब दोस्तों एक बात है कि कंपैरिजन बनता है because royal Enfield के ने जो है मीटियोर को भी as a cruising concept bike he launch किया था। तो अब royal enfield के पास जो है दो cruising concept, pure cruising concept bike जो है हो गई, एक super meteor और एक मीटियोर। अब सिक्स फिफ्टी में है, एक थ्री फिफ्टी सीसी इंजन में है। तो दोस्तों इंजन तो हम नहीं कंपेयर करेंगे, बट डायमेंशंस और फीचर्स में क्या क्या डिफरेंस है वो जो है इस वीडियो में हम जरूर क्लियर, जो है क्लियर करने वाले हैं। बहुत सारे पॉइंट जो है कवर करेंगे एंड अपनी नीड एंड वांट्स के हिसाब से, आपके नीड एंड वांट्स के हिसाब से कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए वो भी कुछ हद तक जो है मैं इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों कंपेरिजन। दोस्तों अगर मेजर डिफरेंस की ही बात की जाए तो अगर आप झटके से दोनों बाइक को देखेंगे ना तो आपको meteor 350 जैसा ही कुछ लगेगा लुक, क्योंकि meteor 350 रोड पर ज़्यादा देखने को मिलती है तो झटके से देखने में लगेगा, मगर आप प्रॉपरली तरीके देखेंगे तो डबल एग्जॉस्ट से आपको आइडिया हो जाएगा कि 650 सीसी है, प्लस थोड़ा सा व्हील बेस जो है बड़ा है। डायमेंशनली अगर बात की जाए तो 100 mm जो है वो व्हील बेस आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। थोड़ी सी लंबी बाइक जो है वो की गई है एंड विड्थ जो है उसमें भी आपको चेंजेस मिलता है। तो विड्थ में जो है वो भी आपको 45 mm का जो है डिफरेंस देखने को मिलता है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो भी उस, जो meteor 350 है उसका बेटर है, 170 mm का है। एंड जो super meteor है उसमें 135 mm का जो है ग्राउंड क्लियरेंस दे रखा है, जो कि मीटियोर में जो था वो ज़्यादा बेटर है meteor 350 में। एंड सिटिंग हाइट की बात की जाए तो 765 mm की सिटिंग हाइट जो है मीटियोर में देखने को मिलती है, बट super meteor में जो है वो 740 mm के देखने मिलती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लो है। एंड कार्ब वेट की बात की जाए तो दोस्तों उसमें भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, 191 kg के आसपास की जो है meteor 350 है और super meteor जो है 241, मतलब ऑलमोस्ट फिफ्टी, किलो, 50 किलोग्राम ज़्यादा है। और टैंक साइज की बात की जाए तो ऑलमोस्ट हम सिमिलर बोल सकते हैं, क्योंकि फ्यूल कैपेसिटी 15 लीटर्स की मीटियोर में आती है और super meteor में 15.7 लीटर्स आती है। एंड अगेन इसमें royal enfield में एक चीज़ है कि आपको फुल टैंक जो है एकदम uh, मतलब एकदम कैप तक जो है नहीं करना चाहिए, तो थोड़ा अगर आप छोड़ते हैं तो वही टैंक साइज़ जो है ऑलमोस्ट सिमिलर है, उतना ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है। uh, मुझे पहले ऐसा लग रहा था कि super meteor में कम से कम 20 लीटर्स का टैंक तो होना चाहिए, वरना क्योंकि इसका जो रेंज है, जो स्पीड रेंज है, वेट बढ़ने की वजह से थोड़ा किलोमीटर्स में भी थोड़ा हल्का इफेक्ट तो आया ही होगा, ऑब्वियस ही बात है। आ, साथ ही साथ दोस्तों अगर ये 20 लीटर का टैंक होता तो एक स्पीड सॉरी किलोमीटर रेंज जो है बढ़ जाती, जो फुल टैंक कैपेसिटी के बाद में जो स्पीड रेंज होती है वो इंक्रीज होती, बट 15 लीटर्स भी कंपेयर टू जीटी और इंटरसेप्टर से बेटर ही है। तो दोस्तों ये तो आपने देखा कि डिफरेंस जो है डायमेंशंस में क्या क्या था, बट अभी जो अगर हम बात करें तो अलॉय व्हील की डिज़ाइन में, अगर आप टायर के ब्रॉडनेस में, इनमें भी जो है डिफरेंस किया गया है। और मेनली अगर आप देखेंगे तो जो सिटिंग पोस्चर है उसमें बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस कर दिया गया है। हालांकि दोनों अगर आप ऐसे देखेंगे तो आपको लगेगा कि सेम टू सेम ही है, बट अगर आप फुट पैक देखेंगे, जो आगे फ्रंट जो जहाँ फुट रेस्ट है वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो ब्रेक लीवर और गियर लीवर है वो थोड़ा सा ऊपर साइड ज़्यादा दे रखे हैं। एंड वही अगर आप मीटियोर में 350 में देखेंगे तो दोस्तों वो आपको थोड़ा स्ट्रेट मिलते हैं। तो आपको डिफरेंस जो है राइडिंग में बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। ये ये जो हमने कॉन्सेप्ट देखा था जो एकदम लीवर, जो ब्रेक लीवर और गियर लीवर जो ऊपर की तरफ देखने को मिलते हैं, ये पहले हार्ले डेविडसन में ज़्यादा देखने को मिलते थे, बाकी किसी और बाइक में इतना इतना ऊपर तक नहीं देखने को मिलता था। बट अभी जो है ये आपको royal enfield के super meteor में भी देखने को मिलेगा। तो ये मेनली किया गया है। डबल एग्जॉस्ट तो मैंने ऑलरेडी क्लियर किया हुआ है। ब्लैक एंड जो है हल्का Silver का इंजन दिख रहा है और जो क्रोम के जो है एग्जॉस्ट दिख रहे हैं। हालांकि meteor 350 में इसमें ब्लैक एग्जॉस्ट भी देखने को मिलता है, इसमें आपको क्रोम का भी जो है टच देखने को मिलता है। तो दोनों ही ऑप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं। आ, सीट की बात की जाए तो दोस्तों ज़्यादा ब्रॉड सीट जो है वो आपको super meteor में देखने को मिल रही है और बकेट जो है, बकेट शेप जो है वो भी देखने को मिल रहा है। हालांकि मीटियोर में देखने को मिलता है बट उतना ज़्यादा नहीं। बट एक चीज़ है कि जो पिलियन सीट है मीटियोर में वो उतनी ज़्यादा लंबी नहीं है एंड इसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है लोगों को फेस हो रही थी। पिलियन सीट को लेके बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स जो है वो देखने को मिल रहे थे। बट अभी जो है अभी एक्सपेक्टेड ऐसा किया जा रहा है कि जो super meteor है उसमें सीट जो है थोड़ी सी लंबी दी गई है, ब्रॉड देखने को मिल रही है। ये उनकी tourer जो मॉडल है उसमें भी जो है लंबी सीट जो है, जो सिंगल सीट बनाई गई है उसमें भी एक अच्छा सिटिंग पोस्चर जो है देखने को मिल रहा है। हालांकि उसमें भी बैक रेस्ट आ रहे हैं तो वो तो बैठ के पता चलेगा कि कितने कंफर्टेबल वो बाइक होती है। अब बात की जाए यूनिक फीचर, दोनों में यूनिक फीचर क्या है तो दोस्तों इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर तो सेम ही है। जो यूनिक जो अलग देखने को मिल रहा है वो है आगे का अपसाइड डाउन फोक। तो दोस्तों यूएसडी फोक जो है super meteor में देखने को मिल रहा है और जो कन्वेंशनल फोक है वो आपको मीटियोर में देखने को मिल रहा है, meteor 350 में। यही मेजरली डिफरेंस देखने को मिल रहा है। बट आपने देखा ही होगा कि जो super meteor है उसमें लीवर जो है उसमें एक एडजस्टर भी दे रखा हुआ है, तो आप लीवर को भी जो है जो थोड़ा सा एडजस्ट आप कर सकते हैं, ये देखा हुआ है। एंड उसमें जो असेंबली लगाई हुई है वो थोड़ा सा एल्यूमिनियम टाइप की जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। स्विचेस बाकी वैसे ही सेम स्विचेस रखे गए हैं, ग्रिप भी सेम लग रही है, थोड़ा उसमें लोगो वोगो जो है थोड़ा डिफरेंस कर दिया गया है, बट ज़्यादा बड़ा मेजर डिफरेंस नहीं है। अगर आप फ्रंट में देखेंगे तो आपको एलईडी हेडलाइट जो है वो देखने को मिल रही है, बट अगर आप मीटियोर में देखेंगे तो सिर्फ आपको जो है डीआरएल लाइट ही जो है वो देखने को मिलती है एलईडी की, बाकी हेलोजन भी लगा हुआ है। टेल लाइट में सेम, टेल लाइट में पोजीशन वैसे ही लगता है, थोड़ा लुक हल्का सा जो है इंडिकेटर का रेयर में थोड़ा डिफरेंस जो है किया गया, बट उतना मेजर डिफरेंस भी नहीं है। दोस्तों एक चीज़ मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कंपैरिजन के टाइम पे कि जो royal enfield का 650 सीसी इंजन है एंड जो 350 सीसी इंजन है, हालांकि एक ही कॉन्सेप्ट में बनाया गया है, बट अगेन मुझे लगता है कि जो 350 सीसी का जो मीटियोर का इंजन है उसमें सिक्स्थ गियर अगेन होना चाहिए था। सिक्स्थ गियर अगर होता तो एक अच्छा स्पीड रेंज मिलता, आपको माइलेज भी प्रॉपर मिलती, ठीक है। एक जो फिफ्थ गियर के बाद में जो बनाया गया ना फिफ्थ गियर जो वो थोड़ा सा जो है लगता है कि मुझे वो टॉप स्पीड उतना गेन नहीं कर पाता। हालांकि क्रूज़र कॉन्सेप्ट बाइक है, बट फिर भी एक पावर को फुल यूटिलाइजेशन करने के लिए तो सिक्स गियर जो है अगर हो उसमें होता तो बेटर रहता। हालांकि ये super meteor में है, आपका सिक्स गियर है, अच्छा टॉप स्पीड भी जो है आपको मिलेगा। एंड हैवी बाइक है तो ऑब्वियसली रोड को चिपक के भी चलेगी, पकड़ ग्रिप बना के भी चलेगी। बाकी कॉस्मेटिक चेंजेस की बात की जाए तो दोस्तों उतना मेजर डिफरेंस जो है आपको नहीं देखने को मिल रहा है। आपको टैंक में जो है वो बैजेस जो है royal enfield का सेम एम्बुस्ड जो है मीटियोर में भी आता है, super meteor में भी है, थोड़ा सा लोगो जो है चेंज किया गया है। जो साइड पैनल्स हैं उसमें भी जो लोगो है ऑलमोस्ट सिमिलर लगेगा, बस वहाँ पर सुपर ऐड कर दिया गया है, यहाँ पर मीटियोर लिखा हुआ आ रहा है। फ्रंट मड गार्ड देखें आप, रेयर मड गार्ड देखें, ऑलमोस्ट जो है सिमिलर लगेगा। विंडशील्ड का ऑप्शन जो है सेम आपको मीटियोर मिलता है, super meteor मिलता है। पैनियर्स के ऑप्शन नहीं है, पैनियर्स जो एसेसरीज जो हैं वो आपको super meteor में ज़्यादा मिलने वाले हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको देखने को, बट इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर और ट्रिपल नेविगेशन फीचर जो है ये आपको ऑलरेडी जो है मीटियोर में भी देखने को मिल रहा है और super meteor में भी देखने को मिल रहा है, तो उतना मेजर डिफरेंस जो है नहीं है। हालांकि ब्रेकिंग कंट्रोलिंग जो है वो दोनों की ही मुझे प्रॉपर लगेगी। जो ब्रेकिंग जो दिखाई जा रही है super meteor में वो ऑब्वियस सी बात है इंटरसेप्टर और कॉन्टिनेंटल जीटी वाली ही है, तो उतना ज़्यादा जो है डिफरेंस नहीं होगा मुझे मालूम है। एंड लो बाइक है तो ग्रिप भी जो है बना के चलेगी रोड से। और मीटियोर की जो ब्रेकिंग है वो भी मुझे बहुत सही लगी है, चाहे वो रेयर हो फ्रंट हो, ब्रेक गाड़ी जो है वो भी अच्छे से दब के चलती है और आप जैसे ही ब्रेकिंग दबाते हैं तो ग्रिप जो है हैंडलिंग ग्रिपिंग में भी बहुत सही रहता है। अब दोस्तों क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी बाइक लें, कौन सी बाइक बेटर है। दोस्तों अपने अपने कॉन्सेप्ट में दोनों ही बाइक बेटर है, बट इसमें एक चीज़ आता है कि अपनी नीड के हिसाब से अगर आप जब बाइक लेते हैं ना तो क्या है आपकी नीड अगर आपको मालूम है तो आप सही बाइक बाय कर सकते हैं। अगर आपको माइलेज चाहिए, अगर आपको सिटी राइड ज़्यादा करते हैं और कंफर्ट चाहिए तो दोस्तों मीटियोर एक अच्छा ऑप्शन है। meteor 350 आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। उसमें आपको ऐसा नहीं है कि पावर बहुत ही लैग लगता है, आपको अच्छा थ्रोटल रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। वो सारी चीज़ें हैं जो एक सिटी राइड बाइक में होनी चाहिए, या फिर आप उसको हाईवे पे भी ओकेजनली निकाल सकते हैं। बट अगर आप टूरिंग के लिए एक प्रॉपर बाइक देख रहे हैं, ठीक है, आपको सिटी सिटी राइड करना बहुत पसंद आता है, तो मैं कहूँगा कि एक super meteor बहुत ही अच्छा ऑप्शन जो है आपके लिए बन सकता है। बट येस, इकोनॉमिक उतना नहीं रहेगा, बट पावर बहुत ही अच्छा रहेगा, तो कंफर्ट भी एकदम जो है अच्छा होने वाला है। इवन उसमें टूरिंग ऑप्शन भी है, tourer जो है वो सीरीज़ भी है, वो भी आप बाय कर सकते हैं, उसमें बहुत सारी एसेसरीज जो है आप फिट कर सकते हैं। तो दोस्तों अपने नीड एंड वांट्स को इवैल्यूएट करके अगर आप बाइक लेते हैं तो आपके लिए बहुत सही रहने वाला है। I hope आपको कंप्लीट वीडियो क्लियर हो चुकी होगी। एंड वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। क्या है आपका पॉइंट ऑफ व्यू जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। यहाँ वीडियो को एंड करते हैं। ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Bullet Guru. ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। बाय।